हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं for engineering mathematics B S C student. अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। यहाँ जो आई टेब है यहाँ पे जाके मेरे प्रीवियस वीडियोस आप देख सकते हैं। अभी मैंने आपके सामने सीक्वेंस का वीडियो अपलोड किया था लास्ट टाइम पे real analysis के अंदर, और आज मैं आपके सामने सीक्वेंस बताने वाला हूँ कि जो bounded sequence होती है, bounded above, bounded below, increasing sequence, decreasing sequence, like monotonic sequence, ये सब क्या होती है ये मैं आपके सामने बताने वाला हूं। और मेरी जो नेक्स्ट क्लास है उसके अंदर मैं आपको बताऊंगा सीक्वेंस पे जो आए हुए हैं कुछ क्वेश्चंस, प्लस थ्योरम के प्रूफ, प्लस कोची सीक्वेंस क्या होती है, कन्वर्जेंट, डाइवर्जेंट और ऑसिलेटरी सीक्वेंस क्या होती है, ये सब मैं आपके अपकमिंग वीडियोस में डिस्कस करने वाला हूं। तो मेरे जो प्रीवियस वीडियोस हैं वो एक बार आई टेप पे जाके देख लीजिए, ये अच्छा समझ में आएगा, राइट। तो स्टूडेंट देखते हैं यहाँ पे सीक्वेंस पे सबसे पहले मैं बात करूंगा bounded sequence के अंदर, और bounded sequence से पहले समझने से पहले आपको यहाँ पे बाउंडेड बिलो और बाउंडेड अबव समझने की जरूरत है। स्टूडेंट बाउंडेड अबव सीक्वेंस का मतलब क्या होता है, जो ऊपर से बाउंडेड है, राइट। मतलब a sequence a n is called bounded above sequence if m belongs to R, a n less than equal to m, मतलब उसकी सभी टर्म जो है वो उस m से क्या होनी चाहिए, छोटी होनी चाहिए। For all n belongs to N and m is called upper bound bounded of a n। मतलब एग्जांपल देके समझाना चाहूंगा कि ये अगर हमारे पास कोई सीक्वेंस है तो आप जानते हो वन अपॉन एन वाली सीक्वेंस में आप n की वैल्यू वन रखेंगे, टू रखेंगे, थ्री रखेंगे तो हमारे पास ये टर्म्स आएंगी, और आप देख रहे हो इसमें सभी टर्म एक से छोटी है, क्लियर है। मतलब एक जो है इसका क्या हो जाएगा, अपर बाउंड हो जाएगा, और ये बाउंडेड अबव सीक्वेंस हो जाएगा क्योंकि वन से बड़ी कोई टर्म नहीं है, है ना। मतलब बाउंडेड अबव का मतलब होता है कि इससे बड़ा यहाँ पे कोई दूसरा टर्म नहीं हो सकता, राइट। बाकी टर्म उस सभी वैल्यू से क्या होगी, उस वैल्यू से क्या होगी, छोटी होगी, है ना। तो अगर हम इसको रियल लाइन पे दिखाना चाहें तो ये वन है, बाकी सभी टर्म जो आने वाली वो सब इधर आएगी यहाँ पे, right, one by two, one by three, one by four. तो ये हमारे पास सीक्वेंस जो हो जाएगी ये क्या हो जाएगी, बाउंडेड अबव सीक्वेंस हो जाएगी, राइट। अगर हम बात करें यहाँ पे बाउंडेड अबव का एक और एग्जांपल देना चाहूँ मैं आपके सामने यहाँ पे, तो बाउंडेड अबव का एक और एग्जांपल देखिए यहाँ पे, है ना। ये बाउंडेड अबव सीक्वेंस है क्योंकि यहाँ पे वन इसका क्या होगा, वन से सभी टर्म यहाँ पे छोटी वही है ना। So this sequence is bounded above sequence, है ना। और यहाँ पे वन इसका क्या होगा, अपर बाउंड हो जाएगा एक तरह से देखा जाए तो, है ना, one is upper bounded, right. Student example number two की बात करेंगे तो minus one power n, student ये हमारे पास minus one one minus one इस टाइप से इसकी टर्म आती जाएगी, एन की वैल्यू वन टू थ्री रखेंगे तो ये टर्म्स आएगी। और आप देख रहे हो वन इसका हाईएस्ट वैल्यू है, वन से बड़ा कोई भी सीक्वेंस में नंबर नहीं आएगा, तो वन क्या हो जाएगा, ये अपर बाउंड हो जाएगा, है ना। और ये हमारे पास क्या हो जाएगी, बाउंडेड अबव सीक्वेंस हो जाएगी, है ना।
ठीक है। इसमें नेक्स्ट ये भी हमारे पास एग्जांपल है, जैसे हम बात करें यहाँ पे इस एग्जांपल को लेके, एग्जांपल नंबर थ्री देखिए, हमारे पास ये कोई सीक्वेंस दे रखी है, अगर इस एन के अंदर मैं वैल्यू रखता जाऊं वन टू थ्री फोर, है ना, तो आप देख रहे हो यहाँ पे बहुत वैल्यूज आएंगी आपके पास, है ना, अराउंड इन्फाइनाइट तक जाएगा, राइट। तो हम देख रहे हैं यहाँ पे कि यहाँ पे कोई भी ऐसा एम एग्जिस्ट नहीं कर रहा है जिससे कि बाकी सभी वैल्यू क्या हो, छोटी हो, राइट। तो इसका मतलब ये यहाँ पे क्या होगी, not bounded above sequence होगी, है ना, क्योंकि यहाँ पे कोई भी इसका अपर बाउंड एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, मतलब ये बाउंडेड अबव सीक्वेंस नहीं होगी, है ना। इसी टाइप से हम बात करें माइनस एन, है ना, एन की जगह माइनस एन, तो इसमें हम जानते हैं इसका इस वैल्यू को हम रखेंगे तो minus one minus two minus three इस तरह से आता जाएगा। तो माइनस वन से बाकी सभी टर्म क्या है, छोटी है, इसलिए यहाँ पे माइनस वन जो होगा वो इसका हाई बड़ा नंबर होगा और इससे बड़े नंबर कोई दूसरा नहीं होगा, इसलिए बाउंडेड क्या हो जाएगी, अबव सीक्वेंस हो जाएगी, जहां पर एम की वैल्यू क्या होगी, माइनस वन होगी, राइट। इसी तरह से हम नेक्स्ट एग्जाम्पल को समझना चाहें यहाँ पे तो इसको भी हम समझ सकते हैं, जैसे minus one power n upon n, right. अगर हम बात करें तो यहाँ टर्म रखें, वन रखें, टू रखें, थ्री रखें, तो इस तरह से हम वैल्यू रखते जाएंगे यहाँ पे, राइट। तो माइनस वन, फिर हम यहाँ टू रखेंगे तो वन बाई टू आएगा, फिर थ्री रखेंगे तो माइनस वन बाई थ्री आएगा, फिर फोर रखेंगे तो वन बाई फोर आएगा। तो आप देख रहे हैं स्टूडेंट यहाँ पे वन बाई टू से सभी टर्म क्या होगी, छोटी होगी, है ना। So this is also bounded sequence and one by two इसका क्या होगा, अपर बाउंड होगा। अब बात करेंगे bounded sequence का मतलब क्या होता है, उसके लिए हमें लोअर बाउंड का कंसेप्ट समझना पड़ेगा, फिर फिर हम बात करेंगे bounded sequence के बारे में। तो पहले मैंने आपको सिखाया कि अपर बाउंड क्या होता है और बाउंडेड अबव सीक्वेंस क्या होती है। अब बात करेंगे हम बाउंडेड बिलो सीक्वेंस। अगर कोई भी सीक्वेंस बाउंडेड अबव और बाउंडेड बिलो है तो वो bounded sequence होगी। तो उससे पहले हम बाउंडेड बिलो समझ लेते हैं कि बाउंडेड बिलो क्या होता है। A sequence this is called bounded below sequence if there is a real number m such that उस m से बाकी सभी टर्म सीक्वेंस की क्या होनी चाहिए, बड़ी होनी चाहिए, then m is called bounded या लोअर बाउंड ऑफ the, और ये जो m होता है स्मॉल m, ये इसका क्या हो जाता है, लोअर बाउंड हो जाता है, और ये बाउंडेड बिलो सीक्वेंस हो जाती है। क्लियर है, मतलब उससे छोटा कोई दूसरा नंबर नहीं हो सकता है। क्लियर है, तो एग्जांपल देके समझाना चाहूंगा, जैसे हमारे पास ये एग्जांपल दे रखा है वन बाय एन, राइट। तो आप देख रहे हो यहाँ पे हम एन की वैल्यू वन टू थ्री रखते जाएंगे तो इसमें ये जीरो को कन्वर्ट करिए ना, एक टाइम पे एन टेंड्स टू इन्फाइनाइट पे क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इसमें यहाँ पे जो जीरो होगा, जीरो से कोई छोटी टर्म यहाँ पे नहीं हो सकती, सो ये बाउंडेड बिलो होगी एंड यहाँ पे क्या होगा स्टूडेंट, जीरो इसका क्या होगा, लोअर बाउंड हो जाएगा। क्लियर है, ये ध्यान देने की जरूरत है। इसमें माइनस वन पावर एन की बात करें, यहाँ पे माइनस वन पावर एन ये सीक्वेंस है, तो one minus one one minus one term आती जाएगी, तो वन इसका क्या होगा स्टूडेंट, अपर बाउंड होता है, और माइनस वन इसका क्या होता है, लोअर बाउंड होती है होता है, और ये हमारे पास क्या होती है, बाउंडेड बिलो होती है, और माइनस वन इसका क्या हो जाता है, लोअर बाउंड हो जाता है। इसी तरह से हम ये बात करें सीक्वेंस के अंदर, तो स्टूडेंट एन की जगह वन टू थ्री रखते जाएंगे तो ये अप टू इन्फाइनाइट जाएगी, पर स्टूडेंट यहाँ पे वन से छोटा कोई दूसरा नंबर नहीं है, वन सबसे छोटा नंबर है, तो वन इसका क्या हो जाएगा, लोअर बाउंड हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगी, बाउंडेड बिलो सीक्वेंस हो जाएगी, राइट। इसमें नेक्स्ट आगे बात करें हम यहाँ पे, जैसे मैं बात करूँ ये हमारे पास कोई सीक्वेंस दे रखी है, आप देख रहे हो minus one minus two minus three इस टाइप से टर्म आती जाएगी। तो यहाँ पे ऐसी कोई टर्म नहीं है जिससे छोटी टर्म मतलब आ, बहुत सारी छोटी टर्म मतलब अप टू माइनस इन्फाइनाइट जाएगा, राइट। तो कोई भी छोटी टर्म यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करे जिससे कि बाकी सभी टर्म क्या हो, बड़ी हो, मतलब ये यहाँ पे not bounded below sequence होगी, क्योंकि बहुत सारी मतलब माइनस वन से छोटी, माइनस टू से छोटी, माइनस थ्री से छोटी, माइनस फोर से छोटी, बहुत सारी यहाँ पे डिक्रीजिंग टर्म्स रहेंगी जो कि मतलब कहीं भी ये रुक नहीं रहा है लाइक कम कम होते हुए, राइट। तो ये बाउंडेड बिलो नहीं होगी, राइट। इसी तरह से हम बात करेंगे minus one power n upon n is also bounded below sequence, क्योंकि यहाँ पे अगर हम बात करें वैल्यू निकालेंगे तो मैंने अभी आपके सामने इस सीक्वेंस को माइनस वन पावर एन को बताया था कि इसको खोलेंगे हम यहाँ पे, तो हमारे पास मैंने अभी आपको सामने बताया था ये एग्जाम्पल रह गया है ना, minus one minus one by three, तो माइनस वन इसका क्या हो जाएगा, लोअर बाउंड हो जाएगा, और माइनस वन इसका क्या हो जाएगा, लोअर बाउंड होने की वजह से ये क्या हो जाएगी, बाउंडेड बिलो सीक्वेंस हो जाएगी, राइट। अब बात करेंगे स्टूडेंट bounded sequence का मतलब क्या होता है। bounded sequence का मतलब यही होता है कि अगर कोई सीक्वेंस बाउंडेड अबव है और बाउंडेड बिलो है, दोनों ही है, तो वो सीक्वेंस हमेशा क्या होती है, bounded sequence होती है। फॉर एग्जांपल जैसे मैं बात करूं यहाँ पे ये कोई सीक्वेंस है तो हम जानते हैं कि इसका जो अपर बाउंड होगा वो कितना होगा, वन होगा, और इस सीक्वेंस को हम निकालें यहाँ तो ये वन बाई टू आएगा, फिर ये वन बाई फोर आएगा, है ना, ये वन बाई फोर आएगा, सॉरी ये वन बाई टू है, है ना, ये वन बाई फोर आएगा, फिर ये next one by three, one by four ऐसे आता जाएगा, यहाँ पे वन बाई फाइव है ना, वन बाई फाइव, तो ये अप टू इन्फाइनाइट जाएगा तो जीरो हो जाएगा। तो ये अपर बाउंड इसका वन है और लोअर बाउंड इसका जीरो है, तो ये सीक्वेंस क्या हो जाएगी, bounded sequence हो जाएगी, right. Minus one power n is again bounded sequence, क्योंकि इसका वन और माइनस वन लोअर बाउंड और अपर बाउंड होगा, इस वजह से ये bounded sequence होगी। स्टूडेंट ये भी हमारे पास क्या होगी, माइनस वन पावर एन हमारे पास क्या होगी, bounded sequence होगी। क्यों? क्योंकि बाउंडेड अबव और बाउंडेड बिलो होती है ना। पर अगर हम आपके सामने ये बोलूँ ये सीक्वेंस हमारे पास, तो स्टूडेंट ये जो सीक्वेंस होगी ये हमारे पास क्या होगी, bounded sequence नहीं होगी, क्योंकि इसका लोअर बाउंड तो हो रहा है पर स्टूडेंट ये अपर बाउंड एग्जिस्ट नहीं कर रहा, that's why ये हमारे क्या होगी, बाउंडेड बिलो तो होगी पर बाउंडेड अबव नहीं होगी, that's why this is not a bounded sequence. Clear? इसमें बात करेंगे कुछ एक पर्टिकुलर थ्योरम है, और पर्टिकुलर थ्योरम ये एक थ्योरम है जिसका प्रूफ कभी कभी एग्जाम में आ जाता है। Sequence of real number a n is bounded if and only if there exist k belongs to R. एक ऐसा रियल नंबर एग्जिस्ट करे, है ना, क्योंकि और ऐसा रियल नंबर एग्जिस्ट करे कि उसका जो सीक्वेंस है उसकी वैल्यू उससे क्या है, छोटी है, मतलब माइनस के और के के बीच में है, राइट। तो एग्जाम्पल देते हैं यहाँ पे, <clears throat> मतलब ये मोड का मतलब क्या होता है, मोड का मतलब ये होता है ना, इसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए, माइनस के से के के बीच में आनी चाहिए, है ना, तो वो हमारे पास क्या हो जाती है, bounded sequence हो जाती है। क्लियर है? तो फॉर एग्जाम्पल एन हमारे पास कोई सीक्वेंस है जो n sine pi by n दे रखी है और आपको ये पता लगाना है कि ये बाउंडेड है कि नहीं है, तो इसमें हम क्या करेंगे, आप इसका मोड निकालेंगे, क्योंकि हमें मोड एन निकालना, राइट। इसका मोड निकालेंगे तो मोड से एन बाहर आ जाएगा और ये इसका जब भी मोड हटता है तो ये less than n sine pi by n हो जाएगा, और हम जानते हैं साइन पाई बाय एन अगर छोटा है तो हम जानते हैं साइन थीटा क्या हो जाएगा, थीटा के बराबर हो जाता है, तो ये पाई बाय एन के बराबर हो जाएगा, और स्टूडेंट एन से एन कैंसिल करेंगे तो ये हमारे पास लेस देन पाई हो जाएगा, तो हम जानते हैं इसकी वैल्यू क्या होगी, माइनस पाई से पाई के बीच में एग्जिस्ट करेगी। सो ये हमारे पास एन जो होगा ये क्या होगा, हमारे पास bounded sequence हो जाएगा, राइट। तो इस तरह से हम इजीली इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप इसमें यहाँ पे नेक्स्ट कंसेप्ट समझने की कोशिश करिए। नेक्स्ट जो होता है वो हमारे पास monotonic sequence का होता है। स्टूडेंट monotonic sequence का मतलब क्या होता है, monotonic sequence का मतलब होता है या तो increasing sequence या फिर decreasing sequence, है ना, दोनों को हम monotonic sequence बोलते हैं, right. So monotonic increasing sequence का मतलब होता है कि a sequence S n is said to be monotonic increasing if बाकी सभी टर्म क्या हो रही है उससे बड़ी हो, मतलब एस एन प्लस वन क्या हो, एस एन से बड़ा हो। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं आपके सामने बोलूँ ये कोई सीक्वेंस दे रखी है, है ना, तो हम जानते हैं ये सीक्वेंस क्या होती है हमारे पास मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग सीक्वेंस होती है, वन टू थ्री बढ़ता जाएगा, राइट, है ना। In other words, a sequence is said to be monotonic increasing if the value of its term are never decreases, मतलब कभी वो डाउन डिक्रीज नहीं हो, हमेशा क्या हो, इंक्रीज हो, है ना। If S n plus one is greater than S n for all n belongs to N, then the sequence is said to be strictly increasing. इसमें अगर इक्वल हो जाएगा तो ये हमारे पास इंक्रीजिंग सीक्वेंस होती है, और अगर ओनली ग्रेटर देन है यहाँ पे, है ना, तो फिर ये हमारे पास क्या हो जाएगा, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग हो जाएगा। तो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग में हमारे पास ग्रेटर देन होना चाहिए और इंक्रीज लेस देन इक्वल, मतलब ग्रेटर देन इक्वल है तो उस वाले केस में हमारे पास क्या होगा, increasing sequence होगा। क्लियर है। तो इसमें नेक्स्ट अगली डेफिनेशन देखिए आप यहाँ पे, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, मोनोटोनिकली decreasing sequence. और डेफिनेशन देखिए यहाँ पर, sequence this S n is said to be monotonically decreasing if उसकी जो नेक्स्ट टर्म है वो उससे क्या बड़ी टर्म से क्या हो, नेक्स्ट टर्म से क्या होनी चाहिए, छोटी होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल मैं आपके सामने सीक्वेंस लूं माइनस एन, तो आप जानते हैं कि इसकी हर टर्म क्या होगी, नेक्स्ट टर्म से क्या होगी, छोटी होगी, राइट, है ना। फॉर एग्जांपल जैसे मैं आपके सामने बोलूँ माइनस वन, फिर माइनस टू, फिर माइनस थ्री, तो देखो ये एस एन प्लस वन जो टर्म है ये एस एन से क्या है, छोटी आ रही है ना। अगर मैं इसको जमाऊँ यहाँ पे, एक्चुअली इसको लिखने का तरीका तो कायदे से ये होना चाहिए, है ना, ये आएगा minus one, minus two, minus three, minus four, है ना। तो हम जानते हैं ये S n plus one term इस एस एन से क्या है, छोटा है, है ना, देखो छोटा आ रहा है ना, और लेस देन इक्वल आएगा तो डिक्रीजिंग होगा, और अगर लेस देन आ जाएगा यहाँ पे, है ना, ऐसा आ जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, स्ट्रिक्टली decreasing sequence हो जाएगा, right. So in other words a sequence is said to be monotonically decreasing if the values of terms is never increases, है ना, कभी भी वो इंक्रीज ना करे, राइट, ठीक है ना। Then uh, अगर बाई चांस ये लेस देन है, S n plus one is less than S n, then the sequence this S n is said to be strictly decreasing sequence, है ना। सो सो नेक्स्ट एग्जांपल देखिए यहाँ पे हमारे पास अगला एग्जांपल मैं आपको समझाता हूँ, यहाँ पे इस पे बेस्ड कुछ एक दो एग्जांपल लेते हैं। सो, देखिए स्टूडेंट यहाँ पे एग्जांपल देखिए, the sequence this minus one minus three by two minus two minus five by two minus three, है ना। तो हम जानते हैं ये जो सीक्वेंस ये क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है ना, मतलब माइनस वन से बाकी सभी टर्म क्या है, छोटी होती जा रही है, तो ये बाउंडेड अबव है, और बाउंडेड अबव होने की वजह से ये सीक्वेंस क्या हो जाएगी, आ, मतलब मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग हो जाएगी, पर ये बाउंडेड सीक्वेंस नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पे ये जो छोटी मतलब कितना घटेगा, मतलब कितना कम होगा, इस लास्ट टर्म हमें देनी रखी, मतलब ये बाउंडेड अबव मतलब है पर बाउंडेड बिलो नहीं है, है ना, हमें ये पता नहीं पड़ रहा है माइनस इन्फिनाइट तक जा रहा है ना, that's why ये जो सीक्वेंस होगी ये बाउंडेड नहीं होगी। सेकंड एग्जांपल देखिए, the sequence this three five seven nine, हम जानते हैं मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग सीक्वेंस है, यहाँ ये जो सीक्वेंस है this sequence is bounded below, है ना, छोटा पता है ती, तीन है पर बाकी सभी टर्म तीन से बड़ी होती जा रही, पर हमें ये पता नहीं लग रहा है कि मैक्सिमम कहां तक जाएगी, इसलिए क्या होगा इसका ये जो सीक्वेंस है बाउंडेड बिलो तो है बट not bounded above, और बाउंडेड अबव नहीं होने की वजह से ये सीक्वेंस बाउंडेड नहीं होगी। सो, ध्यान देने की जरूरत है, अगर कोई भी सीक्वेंस बाउंडेड बिलो है और बाउंडेड अबव है तो वो सीक्वेंस हमेशा क्या होती है, बाउंडेड सीक्वेंस होती है। और इंक्रीजिंग सीक्वेंस में हमेशा जैसे हम बात करें यहाँ पे कि इंक्रीज हो रहा है तो ये बाउंडेड बिलो तो है पर बाउंडेड अबव के बारे में हमें पता नहीं होगा। इस टाइप से हम decreasing sequence की बात करेंगे तो यहाँ पे बाउंडेड क्या है, ये अबव है पर बाउंडेड बिलो नहीं होगा, क्योंकि वो पता नहीं पड़ रहा लास्ट में कहां तक जा रही है, राइट। सो इस तरह से हमारे पास यहाँ पे कंसेप्ट होता है। सो स्टूडेंट, मैंने आपको जो समझाया वो सीक्वेंस के बारे में हल्का सा आइडिया है, क्योंकि मैं जो नेक्स्ट अपकमिंग क्लासेस लेके आने वाला हूँ वहाँ पे थ्योरम्स के प्रूफ बताऊंगा, प्लस कुछ क्वेश्चंस बताऊंगा, तो वहाँ पर आपको ये पता होना चाहिए कि सीक्वेंस क्या होती है, bounded sequence क्या होती है, monotonic sequence क्या होती है। सो बेसिक जो टर्मिनोलॉजी वो आपको सीखना जरूरी है ताकि आपको नेक्स्ट अपकमिंग वीडियोज में आपको चीज़ें समझ में आए। So thank you so much for watching me. और स्टूडेंट लास्ट में मेरे वीडियोज हैं, ये मैं गेट पे भी वीडियोज अपलोड कर रहा हूँ एप्टीट्यूड के, अगर आप गेट की तैयारी कर रहे हैं तो बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। स्टूडेंट ये मेरी जो वीडियोस हैं ये मेरे real analysis की पूरी प्लेलिस्ट है जहां पर मैं अभी वीडियोस अपलोड कर रहा हूं। सो ये दोनों मेरे चैनल है। स्टूडेंट मेरा नया चैनल है जिसमें मैं अभी एप्टीट्यूड में C S I R NET, GATE और I I T JAM पे काम कर रहा हूँ। स्टूडेंट मेरा पुराना चैनल है जिसपे मैं हायर मैथ्स के वीडियोस अपलोड करता हूँ। So thank you so much. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रखिए सो that कि आने वाली क्लासेस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। धन्यवाद।